1984 सिख कतलेयाम पीडित वेलफियर सोसाइटी पंजाब के प्रधान सरदार सुर्जी सिंग तथा बीबी गुर्दीब को और प्रधान स्रीविंग की तरह से एक प्रेस कॉन्फरेंस की गई इस ज़रान पत्रकारों से बाचित करते उन्होंने कहा कि पंजाब सरकार द्वारा पीडित परिवारों को दो दो लाक रुपे देने का एलान किया गया था जिसकी आखरी तारीक 11 जुलाय 2016 थी प्रन्तु आज तक किसी भी परिवार को कोई ग्रांट नहीं दी गई साथ ही उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री सरदा प्रकास सिंग बादल द्वारा पीडितों को पांच पांच लाक रुपे दिलाने की बाद भी कही गई थी इस संबंधी उन्होंने मांग की है कि उनको बंता हक दिया जाए साथ ही चतावनी दी कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो बारा सेप्तेमबर को बीबी गुर्परित कौर तथचार और बीबियां भूखरताल पर बैठेंगी पर जिल्यां दे डीसी ने किसी एक डीसी ने वी साड़े पर दाना तक संपर्प नहीं किता और कोई लोका नू जंतक तोरते ओं चिठी नहीं किती गही ताके लोका नू पता लगे और लोग जाके अपनी जड़ी दो दो लाक ती ग्रांट वास्ते अप्लिकेश्टां ओधा टाइम पूरा हो गया होन ओ लोका ने नाल इतना वड़ा तोखा और इतना वड़ा फराड जड़ा हैगा जड़े वचारे उजड़ के आए मारेगे लुटेगे 32 साला बाद अगर संट्रिल सरकार ने उनना नू दो दो लाक रपिया एक कोई ऐसान नहीं कार रही सरका साड़े ते असी उजड़ के आएं साड़ा इतना इतना नक्सान होया उस टाइम अगर दो लाक दी गरांट लोका नू मिल रही सी पर एथे दी पंजाब सरकार दी अबसर शाही ने उस जड़े गरांट जड़ी हैगी अब डेट काड़ देती और लोका विपनाल तो खा की सब्सक्राइब करें जड़े ने कुछ वी यह हो जी कोई गली की थी के असी नहीं किते मकान बढ़ा के दुआंगे या नहीं प्लाट दुआंगे या कुछ करांगे मैं एक चीज कहना चानी हैं बादल साब नू बादल साब उसी गरीबां वास्ते चलो बहुत वदी अगाल के परिक गरीबां वी मकान चाहिए ने छहता हैं पर जड़े उजड के आए उन्ना था की कुसूरा नू कोण कुछ हो गा करके इसकार कि सारियां गला जड़ियां बादल साब ने पढ़े वी या क्यों है बातांगे और पूरे पंजाब थी पप्ललक कठी होएगी मैं पंज अपने निहेंगिव अपने परिवारां दे समयत अपने बच्चीयां दे समयत सत्याना